मुख्यमंद्री शिवरा सिंग जोहान शासन की योशनाओं का लाब गाउं गाउं तक और प्रत्ते ग्राम वासियों तक पहुँचे इसके लिए सशक्त अभियान चला रहे हैं शासन द्वारा चलाई जा रही योशनाओं का लाब वास्तविक हित्गराही तक पहुँचे और विकास के लिए दी गई राशी का बहतर उप्योग हो इसके लिए ग्राम पंचायत प्रशासन को निर्देश भी दिये गए हैं साथ ही पंचायत के कारियों में पारदर्शिता के लिए समय समय पर क्रियानवित योशनाओं का मुल्यांकन किया जाता है मुख्यमंद्र की मन्शा के अनुरूप जाववा जिले की सभी तहसीलों और ग्राम पंचायतों में शासन के सभी विभाग बहतर कारिक कर रहे हैं जाववा आदिवासीक शेत्र होने के कारण यहां की पंचायतों को पूरे प्रदेश से जोड़ने के उद्देश से प्रतेक ग्राम पंचायत की हिंदी भाषा में वेबसाइट तयार की गई है जिसमें जाववा जिले की प्रतेक 25 से संबंदित विकास योशनाओं हित्रकाहियों की जानकारियां दी गई है प्रतिमा पंचाई सचिव खुद ही वेबसाइट को अपडेट भी कर सकते हैं जाववा कलेक्टर जैश्री कियावत के नेत्रित्व में अगारी आवे फायदो उठावे अभ्यान में सभी विभागों के अधिकारी अनिवारी रूप से गाउं जाकर रातरी विश्राम कर गाउं के विकास में महती भूमिका का निर्वहन कर रहे हैं इससे ग्राम पंचायतों के विकास को गती मिली है इस अभ्यान से जाववा जिले में लोग प्रशासन काफी मस्बूत हुआ है जले अस्तर की समस्त पंचायतों को सुचना प्राद्योगी की से जोड़ते हुए सशक्त बनाया गया है और साथ ही प्रतेक पंचायत दोरा अपनी वेबसाइट तयार कराई गई है इस वेबसाइट के माध्यम से ग्राम पंचायतों की भूमिका को आम जनजन तक पहुचाने के लिए एवं ग्राम पंचायत की समस्त योजनाओं की जानकारी वेबसाइट पर उकलब्द कराई जाएगी साथ ही यहाँ भी प्रयास है कि जनपत पंचायत की दोरा संपादित किये जा रहे कारियों में पूर्ण पारदर्शिता परिलक्षित हो सके जाबुआ जैसे जिले में ग्राम पंचायतों का सुद्रडी करण किया जाना एवं पंचायतों की वेबसाइट तयार कर प्रत्यक पंचायत इस्तर पर शासन की चल रही योजनाओं को वेबसाइट पर डाला गया है जिसके माध्यम से जाबुआ जिले आज पेश्व के पटल पर अपनी एक पहचान स्थापित कर सका है जाबुआ जिले में जो ये अभीनाव प्रयास हो रहा है हर ग्राम पंचायत अपना जो एक खिड़की बना रही है जो बाहर के दुन्या को दिखाने के लिए जो हमारे ग्राम पंचायत के दोरा जो अच्छे-चे योजनाओं का क्रियानवे नुवा है इसको में बहुत ये कमेंडबल जाब है मैं बहुत गदाई देता हूँ हमारे ग्राम पंचायतों को सबे को इन्होंने इस काम को अंजाम दिया हुआ है जाबुआ जिले में ग्राम इंविकास में बहुत ही अभीनाव प्रयास हुआ है वो नरेगा में हो, ITDP में हो, बहुत सारी योजनाओं का क्रियानवे नम ने बहुत अच्छे तरह से किया हुआ है खासकर जो कपिलदारा योजना, उप्योजना में है और IWMP के जो जलगरहन योजना में है जाबुआ जिले प्रदेश में अग्रणे रहा है मेरी जनपत पंचायत में अरशट ग्राम पंचायते हैं अरशट ग्राम पंचायतों के अंदर 127 ग्राम है यहां की जनसंख्या एक लाग तेश हजार के लगभग है यहां पे 90 प्रतिसत आदवासी निवासरत है मेरे हां 15,340 BPL के खितग्राही हैं जिनके लिए हम काम करते हैं सासन की बिभिन योजनाओं के तहत सासन की कल्यानकारी योजनाओं के तहत हम बिभिन वर्गों को खास्तोर से SC, ST, BPL हितग्राहीं को लाभन बित करने का प्रजूर प्रयास करते हैं और बिभिन योजनाओं में इन लोगों को हमने अपने कलेक्टर महोदय एवं सीयो जिला पंचायत के मार्क दरसन में क्रियान बित करने का भरपूर प्रयास किया है जागवजन पत पंचायत में 68 ग्राम पंचायतों में सर प्रथम हमने पंचायत सुद्री करन की बात ध्यान में रखके कलेक्टर महोदय के निर्दिस और उनके मार्क दरसन में की हैं पंचायतों में हर हिद्ग्राही को उनकी क्रियानमन की जा रही योजनाओं के तहत कहीं न कहीं लाभन बित किया जाए इस बात का ध्यान लखने का प्रयास करते हैं जिसके तहत यहाँ पे कलेक्टर महोदय के मार्क दरसन में एक ग्राम बुक का निर्मान किया गया है और मेरे जनपत पंचायत के अंतरगत हर पंचायत की ग्राम बुक बन गई है जिसमें ग्राम पंचयत में कितने पंच हैं, सरपंच कौन हैं, सचिप कौन हैं, वहां का नुडल अदकारी कौन हैं, एग्रिकल्चर का कर्मचारी कौन हैं, अर्डी का कर्मचारी कौन हैं, आंगनबाडी कार करता कौन हैं, सिक्षक कौन से वहां पर काम करते हैं, सास की सिवा आज के सूचना प्रध्योगिगी के युक से कदम मिलाते हुए जाववा जिले की सभी पंचायतों को सूचना प्रध्योगिगी से जोड़ कर सशक्त बनाये जा रहा है। हूँए युए जावश ढ़नाये जावा है।